बिहार की टीम यानि की सेयद मुस्ताक हली टूर्नामेंट के लिए बिहार क्रिकेट टीम का चैयन कर लिया गया है और उनके नामों के भी घोश्टा कर दी गई है ऐसे में हम आगे जानेंगे किन का नाम इसमें सामिल किया गया है इंदेनों देश में क्रिकेट का खुमार है और हो भी क्यों नहीं T20 विसकप जो सुरू हो गया है आईपील स्वाप्ट होने के बाद ही T20 विसकप को लेकर लोगों में खासा उत्सा देखा जा रहा है तो इधर बिहार की टीम भी सेयद मुस्ताक हली टूर्फी खेनने के क्रिशना पटेल ने इसकी जानकारी देते हुए बताया कि आस्तोस अमन को टीम की कमान सौंपी गई है उन्होंने यह भी बताया कि कोविड-19 को लेकर जो गाइडलाइन है उसका पालन करते हुए बिहार के टीम पांच दिनों के कौनटीन पिरियड से गुजरने के बाद अ अपना दूसरा मुकाबला मद्ध परदेश के साथ होगा जबकि बिहार के टीम का आखरी मुकाबला 9 नौवंबर को गुजरात के साथ खेला जाएगा बता दें कि यह सभी मुकाबला दिल्ली में खेला जाएगा पिताए तो यह भी जा रहा है कि बिहार के टीम 27 अक्टूबर को मुईनुलहक कस्टेडियम से दिल्ली के लिए रवाना होगी स्यद मुस्तागरी ट्रॉफी के लिए बिहार क्रिकेट टीम इस परकार है असुतोस अमन कप्तान के रूप में होंगे सचिन कुमार सिंह, बाबुल कुमार, मंगल कुमार, अभिचीत, साकेत, अमोद, यादव, सूरज कस्यप, कुमार, रजनिस, हर्स बिक्रम, हर्स बिक्रम, आईपील में खेलने वाले खिलाडी है सचिब राज, सकी बुल गनी, ये भी आईपील में खेलते हैं, समर कादरी, ससी आनंद, मलय राज, अनुनाय नाराइन सिंह, सेखर कुमार सिंह, बिक्रां सिंह, रोहित कुमार, रिसी राजो, पृतिउस सिंह, और आदित सिंह सेद मुस्ताखली ट्रॉफी में बिहार की टीम में खेल रहे सकी बुल गनी, समर कादरी और हर्स विक्रम सी ये वो खिलाडी है जिनका चैन आई पील में हुआ है ऐसे में बिहार के टीम को उमीद है कि इस वार सेयद मुस्ताक अली ट्रॉफी में बिहार का परदर्सन पहले से अच्छा होगा बिहारी नियूज की हकामना करती है कि सेद मुसाख अली ट्रॉफी में बिहार की टीम एक बहतरीन परदस्रन करके अपने घर बापस लोटे बिहार और बिहार से जुड़े ही और वियासे खबरों के लिए बने रहें बिहारी नियूज के साथ मुझे जी अजाजत धन्यवाद